हेई हलो एव्रीबड़ी विल्कम बैक वित अन्यू विट बहुत सारे लो क्याते हैं भाई 100% विनिंग रेशियो विद इस स्ट्राइटजी जो कि भाई लगभग इंपॉसिबल है क्यों है क्योंकि या कोई भी ना स्ट्राइटजी परफेट नहीं होती है कोई भी स्ट्राइ वो आपको सिर्फ confirmation strong करने के लिए help करती है मतलब आप अगर भी trade signal लेने के लिए चाते हो तो क्या होता है आपको जरूरत पड़ती है अपनी confirmation को strong करने की तो आपको strategies काम आती है जो की time to time upgrade होती रहती है जरूरी है और हमेशा से मैं यही कोशिश करते आता रहा हूं और आते रहूंगा कि जो strategies है ना guys वो काफी easy हो आप लोगों के लिए इस channel की हमेशा से यही कोशिश रही है कि trading को किसी ना किसी हद तक आसान किया जाए आप लोगों के लिए लेकिन गलग तरीपिय से रही अगर कोई strategy काम करती है 80% तो मैं सिर्फ आपको 80% तक का ही बताऊगा और हमेशा से आपको कहता हूँ strategies पमाने नहीं होती है follow तब तक करो जब तक काम कर रही है काम नहीं कर रही है तो wait for next strategy भाई मैं किसलिए बैटा हूँ यह channel किसलिए आप लोगों को नई-ने strategies देने के लिए जैसे ही ज़रूरत पड़ती है strategy को upgrade करने की आपके लिए वीडियो आ जाती है इस channel की ओपर तो make sure कि stay tuned रहो भाई वीडियो skip ना करने वाले लोगों के लिए एक और बात मैं वीडियो को start कर सकता भाई directly strategy को कैसे apply कर सकते हो आपने craft पे लेकिन यह starting की जो मैंने आपको बाते बता या भाक्षान दिया वो क्यों कहा क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे कहते strategy काम नहीं कर रही है कुछ कहते है काम कर रही है कुछ time period के लिए काम कर रही है अगर आपको कोई strategy काम कर रही है फिलाल के time पे ठीक है तो आप उसे use करो जब तो आपको profit मिल रहा है लेकि जब उपका लॉसन ना स्टार्ट है ना यहां पर आपको वेल्यू को करना है कस्टमाईजर 20 को हटा की से आपको करना है 14 जी हां color आप जो चाहे वो रख सकते हैं यह आपके उपर depend करता है दूसरी जो indicator आपको apply करनी है वो है MACD का इसे हमें रखना है by default यानि कि यहां पर आप तीन values देख पा रहे है 12, 26 and 9 इन्हें आपको change नहीं करनी है तो in short हमारे जो indicators है वो applied हो चुके है चार्ट के उपर तो guys note के साथ आपको एक बात बताना चाहूँगा यह जो strategy है ना euro USD and GBP USD पे काफी अच्छी work करी है तो इस point को consider जरूर करना while training तो guys अब मैं आपको बताने वाला हूँ हमें confirmation कैसे मिलेगी हमें दो दरीके से confirmation मिलती है call and put call का मतलब green button and put का मतलब red button call का मतलब उपर red का मतलब नीचे correct है ना भाई तो अब हमें देखना है सबसे पहले call entry के लिए तो यह call entry के लिए हमारे दोनों ही indicator और trend lines बहुत important role अदा करती है CCI की बात करते है तो यहाँ पर मैंने customize क्यों किया था CCI को तो वो अभी पता लगेगा एक और चीज यह तीनों जो indicator है मैं तीन क्यों कहा रहा हूँ क्योंकि आप हिस्टोग्राम की भी बात करेंगे हम trend line की भी बात करेंगे और CCI की भी बात करेंगे तो indicator दो ही है लेकिन confirmation तीन देंगे तो हमें start करना है CCI से आप MSED से भी start कर सकते तो सबसे पहले आपको यह देखना है call के signal के लिए या confirmation के लिए call का मतलब अगर आपको उपर के signal चाहिए green के लिए तो आपको सबसे पहले यह देखना परेगा कि minus 100 से नीचे green color की trend line होनी चाहिए आप देखिए मैं थोड़ा सा zoom करता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ देखे यहाँ पे यहाँ पे इस particular situation में minus 100 से नीचे हमारी green color की trend line है लेकिन उसने 100 minus 100 को cross नहीं किया है तो हमें trade नहीं लेनी है हमें trade कैसी situation में लेनी है जहाँ पे हमारी green color की trend line minus 100 को cross कर दे minus 100 का जो level है तो इस particular point पे minus 100 के level को cross कर दिया है green color की trend line ने तो इसका मतलब हमारे पास एक confirmation मिल जाता है CCI की तरफ से कि भया हम उपर की तरफ trade ले सकते है अब हमें चाहिए दूसरा confirmation MACD की तरफ से तो यार एक चीज़ बता देता हूँ यह देखो zero line दिखने है ना आपको इसको आप histogram बोल सकते है तो histogram के यह bars देख पारे है ना blue color के तो आपको कहां पे signal मिला था इस particular point पे तो हमें एक चीज़ तो यह देखनी है कि यह जो bars है वो नीचे की तरफ बने तो नीचे की तरफ बने तो नीचे की तरफ बन रहा है अब दूसरी चीज़ हमें यह देखनी है कि जो bar strength होती है यानि कि इससे जो पिछला bar है उससे छोटा ना हो next bar या तो उसके बराबर हो या उससे बड़ा हो यह चीज़ आपको notice करनी है तीसरी चीज़ आपको ये notice करनी है कि ये जो दो trend lines आपको दिख रही है red color की और green color की ये दोनो trend line आपके इस histogram level से या histogram की जो bars है इनसे नीचे होनी चाहिए बार से नीचे ना हो तो भी चलेगा लेकिन इस level से नीचे होना यानी zero line से नीचे होना काफी जादा ज़रूरी है तो यहाँ पे आपको trade लेनी है 5 minute की upward direction में 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पे close हुई इसका मतलब आप straight through win करोगे simple confirmation है फिलाल के time पे काफी अच्छी काम कर रही है जब आप use करते हो आपको profit मिलता है आपको समझ आ ही जाता होगा कि एक strategy बनाने में कितनी मेहनत लगती है तो request करता हूँ like, comment and share करके अपना फ्याहर सरूर दे दिया करो यार वीडियो उसको अब आते है put के signal पे यानि कि आप हमने पता लग गया call का signal कैसे मिलेगा अब आते हैं put के signal पे put का signal opposite है भाई तो overbought की situation में हमने CCI में call का signal लिया था same उसी तरीके से M.A.C.D. में oversold की situation में हम क्या करेंगे हम लेंगे put का signal correct है मतलब just opposite है भाई देखे यहाँ पे हमने क्या किया था कि एक काम करता हूँ मैं थोड़ा सा पीछे चाता हूँ हमारे पास कोई situation मिलती है उसके basis पे हम discuss करेंगे because live scenarios में मज़ा आएगा discuss करने में हाँ okay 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 probably we got this situation okay okay यहाँ पे तो सबसे पहले put का signal मतलब red color का signal नीचे की तरफ signal के लिए आपको क्या करना है आपको CCI को ये देखना है कि वो 100 plus 100 को cross करना चाहिए उपर से नीचे की direction में यहाँ पे cross करता है इस particular point पे यहाँ पे अब अगली situation आपको ये देखनी है नीचे ये जो histogram है ये जो bar है ये देखे हाँ ये जो bar है इसकी strength जो है पहले बार में क्या था पहले हमने जो confirmation ले थी call के signal के ले उसमें जो इसकी strength है bar की वो पिछली की strength से बड़ी होनी चाहिए या बराबर होनी चाहिए लेकिन इस condition में जब आप नीचे की तरफ signal लेते हो तो जिस candle पे हमें signal लेना है वो histogram bar जो है histogram level के उपर होना चाहिए या histogram bar के उपर हो तो बहुत ही अच्छा है तो ये हमारी condition काम कर रही है तो अब हम जाते हैं हमारे signal पे यहां पे तो इसकी closing कहां पे हुई भाई यहां पे हमें यहां पे trade लेनी है इसकी closing पे अगले 5 मिनट के लिए तो 1, 2, 3, 4, 5 हम विन करते हैं जी हां तो भाई इतना जरूर बता देता हूँ time जरूर लगेगा एक कानफरमेशन लेने के लिए लेकिन इतना जरूर कहता हूँ हमेशा से ही कहता हूँ और कहता भी रहूँगा अगर time लगता है आपको एक signal लेने के लिए लेकिन अगर आपको पता है उसके profit करने के chances ज़्यादा है उस signal से profit मिलने के chances ज़्यादा है तो वो worth रहता है otherwise आप 10 signal लोगे उसमें से 5 जितों के 5 हारोगे तो मतलब क्या निकलेगा ultimate loss होने वाला है आपको तो यार मेरा तो यही कहना होता है एक दिन में चाहें आप 5 ही signal लो जादा मतलो लेकिन उन 5 में से 4 ITM आने की कोशिश अगर हम कर सकते हैं हमारी तरफ से तो बहुत अच्छी बात है तो आपको ultimately profit होगा in the end of the day और यह जो मेहनत आप लोगों के लिए करता रहता हूँ उसका appreciation दे दिया करो यार like target complete कर दिया करो telegram ते join हो जाओ नहीं हुए हो तो चलिए गज़ मुलाकात करेंगे और exciting videos के साथ thank you so much for watching this video till the end